गाइस कैसे हैं आप लोग? I hope आप अच्छे होंगे। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक पे लेटर एप्लीकेशन के बारे में, जिस एप्लीकेशन में आप साठ हज़ार की लिमिट है आसानी से ले सकते हैं और उस लिमिट को यूज भी कर सकते हैं इंस्टेंट की इंस्टेंट। तो इस एप्लीकेशन का नाम क्या है जो आपके लिए साठ हज़ार की क्रेडिट लिमिट है आसानी से दे रही है। जो पे लेटर लिमिट है वो आसानी से आपके बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र हो जाएगी। तो एप्लीकेशन का नाम क्या है, इसमें कैसे अप्लाई करते हैं, सारी कुछ प्रोसेस आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर वॉच करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें दोस्तों, क्योंकि हम आपके लिए इसी प्रकार की जानकारी लाते रहते हैं। तो आपके लिए प्ले स्टोर पे आ जाना है एप्लीकेशन के बारे में जानने के लिए। तो एक्सियो एप्लीकेशन का नाम है और इसको सिंपली से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद में दोस्तों इसके लिए कैसे अप्लाई करते हैं, पे लेटर लिमिट के लिए कैसे अप्लाई करेंगे, यहाँ पर लिख कर आ जाएगा वेलकम. यहाँ पर आपके लिए स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पर आपके लिए आगे बढ़े के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद इस पर आपके लिए आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब आपका जो भी आप, आपका एड्रेस होगा, जैसे कि आपका एड्रेस है वो यहाँ पर देख, दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा जो एड्रेस मतलब कि ट्रू कॉलर से पकड़ रहा है। तो आपके लिए ट्रू कॉलर से यहाँ पर आपके लिए यहाँ पर सिंपल से आपको डिटेल्स भरनी होगी। डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके लिए अपना मोबाइल नंबर है वो इंटर करना होगा। चलिए यहाँ पर मोबाइल नंबर है उसको इंटर कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर मोबाइल नंबर और अपना नाम है फिल कर लिया। इसके बाद गेट स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर है वो वेरीफाई किया जाएगा। वेरीफाई किए जाने के बाद अब मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर आपके लिए यहाँ पर लिमिट चाहिए तो अनलॉक द पावर, यहाँ पर लिखा है unlock the power of credit. तो यहाँ पर एक आपके लिए यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा एक्टिवेट का। तो यहाँ पर मैं सिंपली से एक्टिवेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद मेरे सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर आप इसकी लिमिट को यूज़ करते हैं तो low and no cost EMI, मतलब कि आपके लिए किसी भी प्रकार का चार्ज देना नहीं होगा, किसी भी प्रकार के कुछ भी हिडन चार्ज वगैरह है वो कुछ नहीं देना होगा। पे लेटर की एप्लीकेशन है, यहाँ पर देख सकते हैं कि इसको आप फ्री में यूज कर सकते हैं। जैसे कि आपके सभी एप्लीकेशन में पे लेटर वाली आप यूज करते थे, वैसे ही आप इसको भी यूज कर पाएंगे। तो यहाँ पर ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, उसके बाद एक्टिवेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार की प्रोसेसिंग चलने लगेगी। जैसे ही इस प्रकार की प्रोसेसिंग आपकी पूरी हो जाती है उसके बाद आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आ जाता होगा। जैसे ही आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलकर आता है, अब यहाँ पर बोलना है कि परमानेंट अकाउंट नंबर और यहाँ पर आपकी date of birth. Permanent account number मतलब वो होता है जो आपका पैन कार्ड है, पैन कार्ड का यहाँ पर नंबर डालना है। मैंने आपसे बोला था कि केवल आपके लिए पैन कार्ड का नंबर ही आपकी ज़रूरत पड़ेगी, किसी की ज़रूरत आपके लिए नहीं पड़ने वाली है। और आपके पैन कार्ड पर जो डी ओ बी है मतलब कि डेट ऑफ बर्थ, वो आपके लिए यहाँ पर फिल करनी होगी। तो चलिए यहाँ पर मैं अपना पैन कार्ड नंबर और डेट ऑफ बर्थ को डालकर कंटिन्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर चेकिंग चल रही है कि मुझे लिमिट मिलेगी या नहीं मिलेगी, मुझे कौन सा ऑफर मिलने वाला है। तो यहाँ पर बोल रहे हैं we are rejected to in inform, मतलब कह रहे हैं आपके लिए रिजेक्ट कर दिया गया है। You that your एक्सू मतलब कि पे लेटर विद मतलब कि यहाँ पर not has been approved will be reject, मतलब कि यहाँ पर आपका जो मुझे मुझे है दोस्तों वो मुझे रिजेक्ट कर दिया गया है। क्योंकि रिजेक्ट इसलिए कर दिया गया है क्योंकि मैं इनकी लोकेशन में नहीं आता हूँ। अगर आप इनकी लोकेशन में आते हैं, दिल्ली वगैरह में आते हैं, तो आपके लिए आसानी से इसमें लिमिट मिल जाएगी। जैसे कि अगर आप कस्टमर से सपोर्ट चाहते हैं तो कस्टमर के ऑप्शन पे आपके लिए क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप जानकारी ज़्यादा जानना चाहते हैं कि हमारे लिए लिमिट क्यों नहीं मिल रही है और हमें लिमिट कहाँ पर एड्रेस अपना फिल करें जिससे हमें लिमिट मिल सके, तो यहाँ पर कॉल के ऑप्शन से भी कर सकते हैं, सेंड ईमेल के ऑप्शन से भी कर सकते हैं। दोनों जानकारी आपके लिए मिल जाएंगी। अगर आपके लिए पे लेटर की लिमिट मिल गई है, इससे आपका ऑप्शन है अगले बढ़ गया है, जैसे कि आपके अगले सॉरी लिखकर नहीं आया है और आप आगे बढ़ चुके हैं, तो यहाँ पर आपके डायरेक्ट लिखकर आ जाएगा कि आपके लिए इतने रुपए का ऑफर मिल चुका है, आप इतने रुपए की लिमिट है आसानी से ले सकते हैं। तो उसके बाद आपके लिए कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो आपके लिए मिल जाएगी। और आपके लिए इसी प्रकार का सॉरी का ऑप्शन आता है तो आपके लिए लिमिट इसमें नहीं दी जाएगी, क्योंकि यहाँ पर बोल रहे हैं दोस्तों, आप देख सकते हैं कि we are always your service, मतलब कि आपके लिए यहाँ पर सर्विस नहीं दी जाएगी दोस्तों, क्योंकि मतलब आपके लिए जो एरिया है आपकी उसमें सर्विस नहीं दी जा रही है, तो इसके लिए यहाँ पर आपको रिजेक्ट कर दिया गया है। तो अगर अगर इन्फॉर्म ज़्यादा जानने जानकारी जानना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करके कॉल भी कर सकते हैं और मैसेज भी यहाँ पर कर सकते हैं, मेल भी कर सकते हैं। अगर दोस्तों लिमिट मिल गई हो तो कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।